आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कू एप्लीकेशन के बारे में। तो कू एक इंडियन एप्लीकेशन है जिसे लॉन्च किया गया था टेन मंथ्स पहले और ये एक AatmaNirbhar Indian app है, मतलब कि इसके जो मैन्युफैक्चरर हैं, जो डेवलपर है वो इंडिया के हैं। और ये ऐप बिल्कुल सेम टू सेम वर्क करती है Twitter की तरह। इसमें आप अपने ओपिनियन शेयर कर सकते हैं, लोगों को फॉलो कर सकते हैं, उनके जो ओपिनियन है उस पर कमेंट कर सकते हैं, अपने वीडियोस शेयर कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। तो ये ऐप पहले उतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं थी, लेकिन जब से Twitter पे जो फार्मर प्रोटेस्ट इस टाइम हुआ था उससे रिलेटेड जब लोग व्यूज़ अपने शेयर कर रहे थे तो Twitter जो है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब जो व्यूज़ जेन्युइन थे उसे भी डिलीट कर रहा था। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए जो आ, मतलब इंडिया के कुछ मिनिस्टर्स हैं, जैसे कि यूनियन मिनिस्टर पीयूष गोयल और बाकी कई लोग हैं, उन लोगों ने देखा तो उन लोगों ने डिसाइड किया कि कोई आ, मतलब Twitter को हम लोगों को बॉयकॉट करना चाहिए और कोई नई एप्लीकेशन ट्राई करनी चाहिए। तो इस वजह से उन्होंने ट्वीट भी किया था कि आ, अपने ऑफिशियल पेज पे कि कू को आप यूज़ करिए जो कि इंडिया का है। तो इसकी टैगलाइन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है कि मतलब आ, हमारे मतलब बेसिक लैंग्वेजेस में आती है ये ऐप। और बाकी इस वीडियो में हम लोग यही जानने वाले हैं कि ये ऐप कैसे वर्क करती है और कैसे इसे यूज़ करना है, सारी चीज़ इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
कू एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले इसे डाउनलोड करना है। ये एंड्रॉयड और आईओएस दोनों पे अवेलेबल है। तो अभी मैं जाके सर्च करता हूँ कू और यहाँ पे Koo connect with Indians in Indian languages, इसकी टैगलाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आ, इसके हम लोग डाउनलोड देखते हैं, वन मिलियन प्लस डाउनलोड्स है, फोर पॉइंट सेवन प्लस की रेटिंग है। तो इसे आ, आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है और अभी ये आ रहा है। तो सेलेक्ट लैंग्वेज, लैंग्वेज सेलेक्ट करना है हिंदी और इंग्लिश हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो अब हिंदी हमने सेलेक्ट कर लिया है यहाँ पे। तो इसमें मैं अपना नंबर डालता हूँ और आ, यहाँ पे ओटीपी जो है हम लोगों का आ रहा है और ओटीपी जो है ऑटोमेटिकली ही आ, सेट हो गया है। और अभी यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर लगाने का ऑप्शन आ रहा है। प्रोफाइल पिक्चर हम लोग यहाँ पे लगा देते हैं, कोई भी फोल्डर ओपन करके। लेट सपोज ये वाला मैं आ, जो प्रोफाइल पिक्चर है इसको लगा देता हूँ। तो डन कर देते हैं। और यहाँ पे अब आ, फीड फीड मतलब कि ये सारी चीज़ें जैसे कि आ गई हैं। तो कू पर आपका स्वागत है, ये कू का ऑफिशियल पेज है। और आ, और भी काफ़ी लोगों की मुझे पोस्ट दिखाई दे रही हैं। और मैं ऊपर जाता हूं और यहाँ पे मुझे कई लोगों को फॉलो करना है, जैसे कि यहाँ पे अनुपम खेर का एक पेज है, कंगना रनौत हैं, पीयूष गोयल जो कि पॉलिटिशियन है, कुमार विश्वास भी इस पे आ चुके हैं और रिपब्लिक भारत जो न्यूज़ टीवी चैनल है उसका भी पेज है इस पर। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सारी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर एक प्रोफाइल का आइकन बना है, इस पर मैं टैप करता हूँ और यहाँ पे हम लोग आ, Guest seven B U R के प्रोफाइल एडिट करने का ऑप्शन है और यहाँ पे हम लोग आ, सारी चीज़ें अपनी सेटअप कर सकते हैं। जैसे कि मैं अपना नाम यहाँ पे सेट कर देता हूँ और यहाँ पे हैंडल आप लिख सकते हैं, जैसे कि अपना यूज़र नेम। तो मैं अपना यूज़र नेम कुछ भी लिख सकता हूँ यहाँ पे, जैसे युगल ड्रैगन मैंने सेव कर दिया। और क्या करता हूँ मैं, तो अभी मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं स्टूडेंट लिख देता हूँ, स्टूडेंट चेंजेस को। और बाकी आ, अब अपनी लोकेशन भी डाल देते हैं। तो आ, यहाँ पे हम लोगों का ये लोकेशन मांग रहा है और आ, बायो अपने अकॉर्डिंग आप लिख सकते हैं, तो बायो में कुछ भी आप लिख दीजिए। डेट ऑफ बर्थ आपको लिखने का ऑप्शन है, ईमेल आप लिख सकते हैं, फ़ोन नंबर भी आपको अगर चेंज करना है तो चेंज कर दीजिए और दिखाएं पे क्लिक करेंगे तो आपका जो फ़ोन नंबर है वो दिखाएगा भी। तो आपका जो यहाँ पे मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसमें अनमैरिड। तो सोशल लिंक्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, आ, कितना आपने पढ़ाई की है वो, और वर्क एक्सपीरियंस भी ऐड करने का ऑप्शन है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आ, आप यहाँ पे देखिए कि आ, जब आप लोग में जाएंगे तो यहाँ पे आपको ढेर सारे मतलब लोग दिखाई देंगे और यहाँ से आप काफ़ी लोगों को फॉलो कर सकते हैं। और उसके बाद ये लोग जो भी कुछ पोस्ट करेंगे वो आपको फीड में दिखाई देगी। अब राइट साइड में ऊपर एक लोगो बना हुआ है, तो ट्रेंडिंग कू, तो जैसे कि ट्रेंडिंग होता है Twitter में भी वैसे ही सेम टू सेम इसमें भी देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट करने के लिए आपको कमेंट पे टैप करना है, कमेंट कर सकते हैं। और जैसे रीट्वीट होता है, रीकू भी यहाँ पे ऑप्शन है। तो ये बिल्कुल सेम टू सेम आपका Twitter के जैसे ही इसका बेसिक है और बाकी यूज़ करने में कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे राइट साइड में नीचे की तरफ कू हल्का सा ग्लो कर रहा है, इस पर हम लोग टैप करेंगे तो यहाँ से आप जो आप अपनी ओपिनियन है उसे शेयर कर सकते हैं। हैशटैग के साथ फ़ोटो लगा सकते हैं, जीआईएफ लगा सकते हैं, स्टिकर यूज़ कर सकते हैं और यूट्यूब का लिंक अटैच कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पे जो वर्ड लिमिट दी गई है वो है फोर हंड्रेड वर्ड्स की। तो Twitter से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे देखते हैं हैशटैग नीचे, तो हैशटैग भी आप देख सकते हैं, जैसे कि शिवाजी महाराज आज जयंती है तो इस पर काफ़ी ज़्यादा मतलब कू हुए हैं, जैसे कि हम लोग ट्वीट कहते हैं वैसे ही, तो इसको आप देख सकते हैं। बाकी अगर आपको कोई चीज़ सर्च करनी है, कोई भी हैशटैग या फिर आ, कू कोई सर्च करनी है या फिर लोगों की प्रोफाइल सर्च करनी है तो आप यहाँ से ईजिली सर्च कर सकते हैं। बाकी हम लोग आते हैं बैक और यहाँ पे एक है फॉलोइंग और अन, यहाँ पे मैसेजेस आप कर सकते हैं, मैसेजेस के थ्रू बात कर सकते हैं। और नोटिफिकेशंस में आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगा। तो आ, मैं एक आ, कू करता हूँ यहाँ पे, कू थोड़ा बोलने में अजीब लग रहा है, finally on Koo, finally on Koo. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि फाइनली ऑन कू, तो फाइनली इसे हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं फाइनली ऑन कू।
ऑन। तो इस तरीके से आप कुछ भी लिख के इसको पोस्ट कर सकते हैं। बाकी उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और Koo App को ट्राई करना ना भूलें। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.